Hello everyone, welcome to my secret recipe corner. आज हम बनाएँगे paneer kalimirch. ये पनीर आपने पहले कभी नहीं खाया होगा, ना ही बनाया होगा। इस पनीर के लिए हम वाइट ग्रेवी बनाते हैं और ये ग्रेवी एकदम स्मूथ और क्रीमी बनती है। ये पनीर बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं होता है, इसका टेस्ट हल्का हल्का स्वीट होता है, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और इसे बनाने में बहुत कम सामान और बहुत कम समय लगता है। तो चलिए बनाते हैं झटपट बनने वाला paneerkalimirch. Paneer kalimirch बनाने के लिए मैंने दो प्याज को रफली कट कर लिया है और एक कप काजू लिए हैं। अब हम इन दोनों चीज़ों को एक साथ एक कंटेनर में डालकर बॉईल करेंगे। प्याज और काजू को उबलते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इनका पेस्ट बना लेंगे। प्याज और काजू का हमने फाइन पेस्ट बना लिया है। अब हम पनीर को कट करेंगे। ये लिया है मैंने 200 ग्राम पनीर। इसे आप अपनी पसंद से किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। ये देखिए पनीर को हमने इस तरह से कट कर लिया है। अब ग्रेवी बनाना स्टार्ट करते हैं। अब एक कढ़ाई में डालेंगे थोड़ा सा देसी घी। घी को गर्म होने देंगे। साथ ही डालेंगे इसमें एक बड़ी इलायची, कुछ लंबे कटे अदरक के लच्छे। इन्हें हल्का सा चलाएँगे और अब डालेंगे इसमें थोड़े से काजू और इन्हें भी रोस्ट कर लेंगे। काजू रोस्ट हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज और काजू का पेस्ट और इसे अच्छे से भून लेंगे। इस पनीर को बनाने के लिए हमें बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत नहीं पड़ती और इसमें मसाले भी बहुत कम यूज़ होते हैं और फिर भी ये पनीर बहुत ज़्यादा टेस्टी और क्रीमी बनता है। ये देखिए प्याज का पेस्ट अच्छे से भुन गया है। ये एकदम लेडल के साथ आ रहा है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप दूध। दूध को ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें उबाल आने देंगे। दूध में उबाल आ गया है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ कप मलाई। मलाई से इसमें बहुत रिच फ्लेवर आता है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर। हम इस पनीर में लाल मिर्च या हल्दी पाउडर किसी भी चीज़ का यूज नहीं करते हैं, बस इसमें हल्का सा तीखापन लाने के लिए काली मिर्च का यूज करते हैं। अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी क्रश की हुई कसूरी मेथी और बस इन्हें मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे पनीर।
इस पनीर को बनाना बहुत आसान है। ये सिर्फ़ पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। अब ऊपर से ऐड करेंगे इसमें थोड़ा सा गरम मसाला और वन टीस्पून नमक। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हल्का सा मीठा टेस्ट देने के लिए इसमें डालेंगे वन टीस्पून चीनी। पनीर बनकर रेडी है, अब गैस का फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। देखिए कितना क्रीमी पनीर बना है। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Secret Recipe Corner को सब्सक्राइब कीजिए। और ऐसी ही और वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए।